तो दोस्तों इस फ्रूट को जो है हम तोड़ लेते हैं और देखते हैं इसमें कैसा। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने आपको जो पीछे plant आपको दिख रहा है, ये चकोतरा का plant है और इस पे से हमने एक जो फ्रूट है वो हार्वेस्ट किया था और जब हमने उसको काट के देखा तो वो कच्चा था। तो ये कि दो फ्रूट लगे हुए थे, तो हमने क्या एक फ्रूट को छोड़ दिया था ताकि वो पक जाए। अभी जो है वो फल जो है वो पक चुका है, तो आज हम उसको हार्वेस्ट करेंगे। साथ में मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें जो और फ्रूट लगे हैं उनकी हालत कैसी है, वो कैसे ग्रो कर रहे हैं और क्या plant में किस टाइम की जो फ्रूटिंग है वो अच्छी होती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फिर हम जो फ्रूट है यहाँ से हार्वेस्ट करके लेके जाएंगे, उसको पहले जो है हम काट के देखें कैसा निकलता है, तो वो सब भी आपको दिखाऊंगा। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि plant पे इस टाइम पे कितने फ्रूट लगे हुए हैं। दोस्तों ये जो हमारा plant है ये ज़्यादा बड़ा तो नहीं है, मेरी हाइट से भी कम है, यानी कि ये चार साढ़े चार फुट का जो है plant है, लेकिन इसके अंदर फ्रूटिंग जो है बहुत अच्छी होती है। फ्लोवरिंग जब हुई थी तब मैंने व्लॉग में भी दिखाया था और मैं बीच बीच में इसकी जो अपडेट है वो व्लॉग में दिखाता रहता हूँ, जब फ्रूट छोटे थे बनने स्टार्ट हुए थे तब से। तो अब देखिए इसका फ्रूट जो है, इसका साइज़ देखिए आप, ये देखिए इतने साइज़ के, मेरे हाथ के साइज़ से आप देख सकते हैं, मैं आपको नज़दीक से दिखाऊंगा। तो एक फ्रूट ये रहा इसका, और जो है इसके नीचे जो है और फ्रूट है, मैं आपको दूसरी साइड से दिखाता हूँ। फ़िलहाल इसका जो सबसे बड़ा फ्रूट है वो ये है, ये देखिए मेरे हाथ के हिसाब से, मैं आपको नज़दीक से दिखाऊंगा, ये काफ़ी बड़ा है दोस्तों। ये देखिए पोमेला, इनकी शेप जो है इसी तरह से होती है। और जो एक फ्रूट जो नीचे है ये वाला, ये सबसे बड़ा है, मैं नीचे वाला दिखाता हूँ आपको। ये है देखिए असली फ्रूटिंग तो कितना हैवी है। और जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि इनका कच्चे या पक्के का कैसे पता चलेगा कि ये कच्चा है और ये पक्का है, तो देखिए उसके लिए आपको कैसे पता चलेगा, एक तो इसका जो कलर है वो ग्रीन होगा, दूसरा आप इसको इस तरह से उठाएंगे तो इसमें वेट बहुत ही कम रहेगा, यानी कि इसमें वेट नहीं होगा। और इसका अगर छिलका आप इस तरह से दबा के देखेंगे तो आपको जो है हल्का हल्का ऐसा लगेगा जैसे कोई सॉफ्ट चीज़ हो, तो इसका मतलब ये कच्चा है अभी। अभी हम इसमें जो टोटल फ्रूटिंग है वो गिनते हैं कितनी है, तो हम स्टार्ट करते हैं इस साइड से। ये देखिए एक फ्रूट ये रहा, एक फ्रूट ये रहा, दो, और तीसरा ये जो नीचे है बड़ा ये तीन, और एक ये यहाँ पे रहा चार। और देखता हूँ सिर्फ चार फ्रूट जो है अभी इस पे रुके हुए हैं। और जो पांचवा फ्रूट है वो ये है जो हमने लास्ट टाइम छोड़ दिया था। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो पहले वाला हमने यहाँ से तोड़ दिया था और ये यहाँ पे रुका हुआ है। दोस्तों ये जो फ्रूट है ये वही फ्रूट है जो हमने छोड़ दिया था, तो आज हम इसको हार्वेस्ट करेंगे। इसको पकने का जो रीज़न है कि हमें कैसे पता चला, उसका एक रीज़न तो ये है कि इसका जो कलर है वो देखिए येलो हो चुका है, प्योर येलो येलो नहीं हुआ है। वैसे तो इसको अभी भी हम कुछ टाइम छोड़ सकते हैं। दूसरा, जब मैं इसको इस तरह से उठा रहा हूँ तो इसमें जो वेट है वो काफ़ी लग रहा है पहले से, तो ये भी एक रीज़न है। और इस तरह से दबाने से इसका जो रस है वो महसूस हो रहा है। तो इस बार और रिस्क लेके देखते हैं और तोड़ के देखते हैं कैसा निकलता है। तो दोस्तों इस फ्रूट को जो है हम तोड़ लेते हैं और देखते हैं इसमें कैसा रिजल्ट निकलता है। अब यार ये लग रहा है मेरे को थोड़ा टाइम और लेगा। चलिए तोड़ लिया मैंने, अब देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है इसका। चलिए अब इसको घर लेके चलते हैं, वहाँ पे इसको कट करके देखेंगे कैसा निकलता है ये। दोस्तों वे वेट के हिसाब से मुझे ये भी थोड़ा कच्चा लग रहा है और इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि ये जो दो फ्रूट थे ये सीज़न के नहीं थे, यानी कि अब जो सीज़न है उसका रिज़ल्ट अच्छा है, क्योंकि ये फ्रूट जो है इतने बड़े फ्रूट एक दो महीने में हो गए और इसके जो है इतना बड़ा होने में एक लगभग एक साल लग गया। तो ये क्या सीज़न का नहीं था, इस वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन जो अब लगे हैं वो देखिए बहुत तेज़ी से इतने बड़े हो गए, यानी कि दो ढाई महीने में इतने बड़े बड़े हो गए वो। चलिए फिर भी इसका वेट करके देखते हैं कितना है। दोस्तों आप देख सकते हैं इसका वेट 605 ग्राम का है। तो अभी इसको कट करके और देखेंगे कैसा है। तो इसको मैं छील लेता हूँ। लास्ट टाइम हमने इसको कट किया था, इस बार हम इसको छील लेंगे जैसे मौसमी को छीलते हैं वैसे। अभी इसको और टाइम लगता। इसका जो ये छिलका है बहुत अच्छी खुशबू आती है, इसको खाने का मन करता है। मैं तो कभी कभी खाता हूँ इसको। ये फॉर्म जैसा है यार। ये एक साल हो गया, कब पकेंगे पता नहीं, अभी भी छोटा सा ही लग रहा है। देखिए हाथ पे पानी कितना गया, इतने बड़े पोमेला में इतना छोटा सा फ्रूट निकला है। कलियां तो बन गई इस बार इसमें, बड़ी बड़ी है। हम्म इस बार सही है। वाह, अब की बार तो पक गया देखो, अब की बार ठीक है। मैं इसको टेस्ट करके देखता हूँ कैसा है। लास्ट टाइम तो इसमें दाने नहीं बने थे।
लास्ट टाइम इसमें जो है दाने नहीं बने थे, इस बार इसमें दाने बन चुके हैं। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इसकी कली, ये देखिए, ये देखिए, हम्म, अरे वाह, अरे बहुत मीठा है दोस्तों। हम्म, मज़ा आ गया। ये मौसमी से मीठा है। हम्म, हम्म। तो दोस्तों हमने पोमेला को जो है हार्वेस्ट कर लिया और टेस्टी फ्रूट है बिल्कुल। और छोड़ते तो और अच्छे से ये तैयार हो पाता, लेकिन अभी काफ़ी मीठा है, यानी खट्टा बिल्कुल नहीं है, मीठा है। अदरवाइज मैं इसको ऐसे नहीं खा पाता, तो ये मीठा है। आप में से किसके पास जो है पोमेला का plant है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों आप हमारे ब्लॉग ज़रूर चेक किया करें Mammal Vlog Channel पे, वहाँ पे आपको फ्रूटिंग, मेरे गार्डन की, मेरे सब्जियों के प्लांटों की सबकी अपडेट आपको ब्लॉग के थ्रू मैं देता रहता हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। और ये यहाँ पे रुका हुआ है तो इस हैं चकोतरा
क्या मम्मा ये ये कैसे हो कौन को है?
है खान को है उनके ना तो बाटे का गुलाबी रंग को वो कितनी है यो
मैंने दिए ना पेड़ अब। अब दिए पेड़।
बारिश तो आने दो,
दिए।
ठीक है।